हेलो एंड वेलकम टू जॉब्स क्रेटर दोस्तों आज की इस वीडियो में हम करने वाले हैं टॉपिक वाइस MCQs on Accountancy का फिप्थ वीडियो तो इस वीडियो में हम बात करेंगे Financial Statements के उपर टॉप 30 MCQs के उपर तो जैसा कि आपको पता है कि इस चैनल पर आपको लगा था Topic Wise MCQs Accountancy के लिए आपको मिल रहे हैं यह हमारा फिप्थ वीडियो है आज Accountancy की Topic Wise MCQs के उपर तो इसके साथ हम जो बाकी जो जी के सेक्शन है Computer Section ने बाकी सेक्शन के उपर भी हमने Topic Wise MCQs लाए हैं तो वो भी जाकर आप Playlist में जाकर चेक कर सकते हैं Finance Account Assistant की तो चले आज की वीडियो को स्टार्ट करते हैं हमारा पहला Question है Current Liabilities are such obligations which are to be satisfied within one year, within two years, within three years या फिर within four years तो यहाँ पर आपको पूचा गया है Current Liabilities है जो कि obligations होती है किसी भी business के लिए कि या फिर कोई भी जो organization का जो भी head होता है उसके लिए तो इन obligations को उसको satisfy करना रहता है कितने time में एक साल के अंदर दो साल के अंदर तीन साल के अंदर या फिर चार साल के अंदर तो आपको पता है कि जो Current Liabilities होते हैं यह within one year जो है यह satisfy होनी चाहिए बहुत ही यह simple question था अगले question की तरफ मूँ करते है question number two computers owned by a firm are classified as तो यहाँ पर आपको बताना है कि जो computers होते हैं जो की एक firm के पास होते हैं उनको हम classify करते हैं as tangible asset, current asset, liquid asset या फिर intangible asset तो computers जो firm में present होते हैं वो क्या होते हैं तो आपको बता है बहुत ही simple है यह tangible asset होते हैं जिनको हम feel कर सकते हैं, touch कर सकते हैं तो यह tangible asset रहते हैं तो financial statements के उपर यह कुछ important MCQs मेंने लाए हैं I hope आप maximum questions का सही answer दे पाएंगे इसमें कोई numericals involved नहीं है अगले section जब अगली वीडियो आएगी इसकी तो उसके उपर numericals भी हम involve करेंगे अभी हमने सिरफ important MCQs जो हैं जिसमें ज़्यादा numerical type का कोई भी question यहां पर नहीं रहेगा simple concept based question यहां पर पूछी जाएंगे तो चले अगले question की तरफ मूँ करते हैं दोस्तो question number 3 हमारे screen की उपर आ चुका है loss on sale of an old car is debited to which account profit and loss account, car account, depreciation account या फिर ट्रेडिंग अकाउंट आपको पता है कि यहां पर जो trading and profit and loss account होता है यह general prepare किया जाता है trading account में आपको बता है debit side और credit side दोनी होती है debit side में expenses और credit side में यहां पर incomes यहां पर जो भी incomes होती है वो वहां पर दिखाई जाती है पर यहां पर जो पूछा गया है कि loss, loss हुई है यहां पर on sale of old car पुरानी car को बेचा गया है पर उसमें जो जब sale हुई है तो उसमें loss हुआ है तो उसको हम debit कहां करेंगे debit यानिकी expenses account में तो आएगा यह expenses की तोर पर आएगा पर किस account में उसको हम करते है प्रॉफिट एड लॉस अकाउंट में, car account में, devil station account में या फिर ट्रेडिंग अकाउंट में तो दोस्तो इसको हम debit करेंगे profit and loss account में क्यों यहां पर क्योंकि एक indirect expense है trading account में सारे जो है direct expenses को दिखाया जाता है पर जो यहां पर profit and loss account है यहां पर सारे indirect expenses शो किये जाते हैं तो इसलिए यहां पर यह profit and loss account में debit होगा अगला question की तरफ मुझ करते है sales are equal to sales किसके बराबर है यहां पर जो भी यहां पर options लेगे cost of goods sold plus gross profit cost of goods sold minus gross profit gross profit minus cost of goods sold या फिर purchases plus cross profit तो आपको इसका answer देना बहुती simple question है दोस्तों आपको यह पता है कि जो sales होती है यह होते है cost of goods sold plus gross profit तो यहां से हम sales निकालते है कि cost of goods sold जो होते हैee sales minus cross profit तो यहां से इसका formula बन जाता है sales equal हो जाता है cost of goods sold plus gross profit के बरापर यह होता है यह option इसका सही answer है बहुत ही यह simple question है अगले question की तरफ मूँ करते हैं question number 5 income tax paid by a sole trader is shown income tax जो sole trader pay करता है वो कहां पे show होती है on the debit side of trading account on the debit side of profit and loss account as deduction from capital in the balance sheet या फिर as addition to capital in the balance sheet तो income tax जो भी trader pay करता है वो कहां पे show होती है आपको पता है कि जो भी income tax pay होगा वो capital से ही pay होगा जो उसका capital होगा पर जब वो pay होगा तो वो deduce हो जाएगा उससे deduct हो जाएगा capital से और हमेशा capital balance sheet में show होती है तो इस वज़ा से as deduction from capital in the balance sheet C option इसका सही answer है question number 6 goodwill is a goodwill क्या है fictitious asset, tangible asset, intangible asset या फिर current asset, बहुत ही simple answer इसका goodwill एक intangible asset है क्योंकि इसको महसूस नहीं कर सकते है ये reputation होती है business की जिससे वो extra income वो earn करता है question number 7 की तरफ मूँ करते है return inverts in the trial balance is deducted from दोस्तों यहाँ पर आपको बताना है कि जब trial balance prepare किया जाता है उसके बाद यहाँ पर बताया गया है कि जब return inverts होती है, जो कि return हो चुकी होती है business में invert वो return होती है वो कहाँ से deduct होती है purchases से, sales से return outwards से या फिर gross profit से तो कहाँ से इसको deduct किया जाता है return inverse जो होती है trial balance में, यहाँ पर यह हमेशा से जो sales रहती हैं sales में जो भी हमें वापस चीज़े आती है, return inverse जो होती है उनको sales से ही इनको deduct किया जाता है in the trial balance यहाँ पर बाद में show किया जाता है इनको question number 8 में आपको बताना है financial statements में क्या-क्या चीज़े आती है trial balance, trading and profit and loss account, balance sheet या फिर trading and profit and loss account and balance sheet आपको बता है कि जो financial statements में इसमें सारी चीज़े आती है trading and profit and loss account भी आता है और balance sheet भी आती है यह financial position और financial जो performance होती है किसी भी business की वो यह show करते हैं सब question number 9 में आपको बताना है कि कौन से expenses trading account में show होते हैं तो बहुती simple question है यह direct expenses show होते हैं indirect expenses show होते हैं opening expenses या फिर direct and indirect expenses तो अभी मैंने आपको बताया था कि जो trading account होता है वहाँ पर जो debit side है debit side में expenses show होते हैं और यहाँ पर जो भी direct expenses होते हैं वो ही trading account में यह show होते हैं यह यहाँ पर show किये जाते हैं और जो profit and loss account है उसमें सारे indirect expenses शो किये जाते हैं Question number 10 Which statement shows financial position of the business कौन सा statement इन में से financial position है business की वो शो करता है trading account, profit and loss account, balance sheet या फिर trial balance तो financial position जो होती है business की वो हमेशा balance sheet जो हम बनाते है assets or liabilities का उनको compare करके तो वहां से जो financial position होती है business की वो हमें पता चलती है तो I hope आपने 10 में से maximum questions जो है अभी तक solve किये होंगे यहाँ पर मैं आपको बता दूँ कि PDF अगर आपको यह चाहिए तो आप Telegram channel जोइन कर सकते हैं Telegram channel का link आपको description में मिल जाएगा description में link मिल जाएगा वहां से आप join करें Telegram channel को वहाँ पर लगातार आपको जो भी videos upload होती है सब PDF वहाँ पर आपको मिल जाएगी तो चलिए अगले question की तरफ अगले question में आपको पूछा गया है कि इन में से कौन सी equation correct है operating profit equal to net profit minus non operating expenses minus non operating income इसी तरीके से B option में आपको बताया गया है operating profit equal to net profit plus non operating expenses plus non operating income C option में बताया गया है operating profit equal to net profit plus non operating expenses minus non operating income और D option हमारे पास है operating profit equal to net profit minus non operating expenses minus non operating income सब में ने पढ़ लिया है तो अभी तक आपने answer चुन लिया हो क्योंकि आपको ये पता होगा कि net profit जो होता है हमारा वो हमेशा operating profit जो भी operating करने के लिए जो भी हम profit earn करते है plus उसमें हम non operating income भी जोड़ देते हैं उन सब को जोड़ कर operating profit और non operating income को जोड़ कर उसमें से हमने minus करना होता जो भी non operating expenses लगते हैं उससे हमारा net profit आ जाता है तो यहाँ पर इसको अगर rearrange करते हैं हम तो हमारे पास आ जाएगा operating profit equal to net profit तरह हमो करते है carriage outwards is shown in जो carriage outward है वो कहां पर shown होती है trading account में profit and loss account में balance sheet में या फिर either A और B दोस्तो carriage outward आपको पताए कि carriage outward in direct expense होता है तो यहाँ पर यह हमेशा profit and loss account में ही show होगा यानि कि B option यह सही आंसर है इसका question number 13 की तरह मो करते है expenditure incurred on a fixed asset which increases the earning capacity is accounted as दोस्तों यहाँ पर आपको पोचा गया है जो expenditure हम करते है किसी fixed asset के उपर जिससे उसकी यहाँ पर earning capacity जो होती है business की वो बढ़ जाती है उस expenditure को हम क्या कहते है capital expenditure, revenue expenditure, deferred revenue expenditure या फिर general expenditure तो यहाँ पर इसका आंसर आपको देना है जल्दी से आप इस answer बता देंगे सही answer है capital expenditure इसको हम कहते है जो भी हम fixed asset को करीदने के लिए जो भी expenditure हम करते है जिससे उसकी earning जो capacity है वो भढ़ जाती है उसको हम कहते है capital expenditure अगले question की तरफ closing stock shown inside the trial balance is shown in closing stock जो कि trial balance में show किया जाता है वो कहां पर और show किया जाता है trading account में इसको show किया जाता है profit and loss account में balance sheet में या फिर नहीं आजिस तो यहाँ पर आपको बता है कि trading account or profit and loss account में इसको show नहीं किया जाता है कि इसमें कोई income और loss नहीं है पर यहां पर जो balance sheet है वहां पर हम closing stock को show करते हैं C option इसका सही answer है अगले question में आपको बताना है कि इन में से कौन सा balance sheet में show नहीं होता है opening stock, closing stock, patents या फिर debtors तो आपको बता है कि balance sheet में इन में से opening stock जो है वो show नहीं होता है बाकि यह सारे कुछ जो है यह show होते है capital expenditure and revenue expenditure are distinguished or not distinguished may or may not be distinguished या फिर must not be distinguished या हमारा question number 16 है यहां पर आपको बताना है कि capital expenditure revenue expenditure distinguished होते हैं अलग-अलग होते हैं इनको distinguished नहीं किया जासता या फिर किया भी जा सकता है या फिर नहीं भी किया जा सकता है या फिर must not be distinguished इनको किया नहीं जाना चाहिए distinguished पर यहां पर आपको यही answer बताना है कि capital and revenue expenditure जो होते हैं यह हमेशा अलग-अलग रहते हैं इनको हम distinguished कर सकते हैं similar तरीकी से आपको यहां पर अगले question में question number 17 में भी बताना है कि capital receipts and revenue receipts यह distinguish होती हैं यह फिर नहीं होती हैं इनको चुनना है answer चारों options में से यहां पर आपको बताए कि यह भी distinguish की जा सकती हैं डोस्तो question number 18 आपकी street के उपर आ चुगा है revenue expenditure is transferred to revenue expenditure जो होता है पूरा revenue के उपर जो हम उसके उपर revenue expand करते है expenditure जो होता revenue expenditure उसको हम कहां पर show करते है है वो कहां पर transfer होता है profit and lossyou में, trading and profit and loss account में, balance sheet में या फिर purchase account में, तो हम मैं बता कि यह जो पूरा account है trading and profit and loss account में इसमें यह transfer होता है. Question number nineteen के तरफ मुह करते है revenue income is transferred to up. revenue income जो होती, income रहती है, वो कहां पर transfer होती है? तो यहाँ पर भी यह भी trading and profit and loss account इसमें ही transfer होती है तो 19 का B option आएगा question number 20 capital expenditure is included यहां पर आपको बताने कि जो capital होता है capital पर expenditure लगता है वो कहां पर show होता है तो यह आपको बता है कि यह capital हमेशा balance sheet में show होता है जो expenditure लगेगा वो हमेशा balance sheet में show होगा उसी परकार से अब capital receipts कहां पर show होती है वो भी हमेशा balance sheet में show हम show करेंगे तो यहां पर a option इसका सही आंसर मन जाता है question number 22 की तरफ हो करते है outstanding salaries is shown as outstanding salaries जो है वो कहां पर shown की जाए यहां पर options आपके पास है asset होता है asset में यह show किया जाता है in the balance sheet liability in the balance sheet adjusted in the profit and loss account या फिर both be and see तो दोस्तों आपको बाता है outstanding salaries होती है अभी हमें जो भी कोई भी firm होता है उसका जो head होता है या फिर owner होता है उसने जब salaries pay नहीं की होती है अभी अपने employees को outstanding salaries मानते हैं हम उसको तो उस हिसाब से अगर देखा जाए तो उसकी balance sheet जो भी बनाई जाएगी enterprise की वहाँ पर इसको as a liability show किया जाएगा outstanding salaries को और साथी साथ अगर हम इसको देखें तो profit and loss account में इसको हम as adjust कर सकते हैं profit and loss account में as a expense तो यहाँ पर B और C option दोनों सही answer है इसका D option यानकि both B and C are correct question number 23 की तरह हमोग करते हैं large advertisement expenditure to introduce a new product is अब हम यहाँ में हमें यहाँ पर बताना है कि जो advertisement के उपर जो हम expenditure करते हैं एक नया product को introduce करने के लिए उसको हम क्या कहते हैं तो आपको बता है कि advertisement के उपर जो expenditure होता है जो कि एक से ज्यादा accounting period जो होता है जो साल होते हैं से ज्यादा साल उसमें हमें फाइदा मिलता है तो उसको हम हमेशा deferred revenue expenditure कहते हैं जिसका फाइदा हमें multiple years के लिए मिलता रहता है advertisement का question number 24 purchases of machinery for production is जो भी machinery का हम purchase करते हैं production के लिए उसको हम क्या कहते है revenue expenditure capital expenditure deficit revenue expenditure फिर नन आफ दीस तो जो भी machinery का हम purchase करते हैं production के लिए जो भी purchase होगा तो हमेशा वो capital expenditure किया जाएगा कहा जाएगा क्योंकि capital से यह हमेशा expand होगा अगले question आपको बताने question number 25 में computers purchased for resale is यहाँ पर आपको बताने कि जो computers जो हम purchase करते हैं उसके बाद हम उसको बेज देते हैं तो resale के लिए जो भी हम यह करते हैं उसको हम क्या करते हैं capital expenditure कहते हैं revenue expenditure deficit revenue expenditure आपको बता है कि जो भी computers हम purchase करते हैं resale के लिए उसको हम कहते है revenue expenditure क्योंकि revenue इससे earn होता है तो इसमें हम कहते है revenue earn के लिए revenue expenditure question number 26 insurance premium paid to insure the machinery at the time of its purchase is insurance premium paid जो insurance का premium हम pay करते हैं जो भी machinery को हम insure करते हैं at the time of purchase purchase हम जब हम किसी machinery की purchase करके उसको insurance करते हैं तो insurance premium जो pay होता है वो कहां से होता है revenue expenditure capital expenditure होता है या फिर deficit revenue expenditure होता है या फिर none of these तो यहां पर आपको पता है कि यह भी capital expenditure ही रहेगा capital में से ही यह जाएगा question number 27 expenses on overhauling a second hand machine purchased is यहां पर भी आपको बताना है कि जो second hand machine जो हम purchase करते हैं उसमें जो expenses लगते हैं वो कहां से आते हैं यहां पर balance sheet में a list of assets assets की भी list है liabilities की भी है और capital जो है business का at a certain date वो यहां पर balance sheet में show किया जाता है यादिकि D option इसका सही answer है question number 29 की तरह मोग करते हैं which of the following is not the part of financial statements इन में से कौन सा financial statement का part नहीं है trial balance trading account profit and loss account है फिर balance sheet आपको बता है कि trial balance जो है यह financial statements में नहीं आता financial statements में trade and profit and loss account और balance sheet आती है आखरी question हमारे session आ चुका है Salaries and wages account is shown in salaries or wages account कहां पर shown किय जाते है तरेडेटिक अकाउट के Frame और Profit and loss account बैलेसेट में या फिर trading account and balance sheet में तो आपको बताए कि जो salaries होती हैं और wages जो होती हैं हमेशा यह हमारे direct expenses रहते हैं तो यह हमारे profit and loss account में show किये जाते हैं तो I hope यह वीडियो आपको पसंद आया होगी बहुत ही simple questions थे यह conceptual based questions थे अगले जो वीडियो हमारी आएंगी उसमें हम numericals भी लाएंगे जो topic wise mcqs हमारी चल रहे accountancy के उपर इसमें हम numericals जो बनेंगे इस topic के उपर और वो numericals भी आपको मिलेंगे साथी साथ आपको जो next जो topic से उनके उपर भी topic wise mcqs आपको मिलेंगी यह हमारी fifth video थी जो की थी financial statements के उपर based अगली वीडियो जो हमारी इसी परकार से आईगी जो की हमारी partnership accounts का जो हमारा अगला topic है उसके उपर आ सकते हैं जिसमें numericals भी involved करेंगे तो I hope आपको यह वीडियो पसंद आई होगी अगर वीडियो पसंद आई है तो वीडियो को like कीजे और चैनल को आप सबस्क्राइब कर लेजी अगर PDF आपको चाहे तो टेलेगरम चैनल को आप जोईन कर सकते हैं और वहां से आपको PDF जो हर एक MSQs जो सेशन्स यहां पर होते हैं उसकी आपको मिल जाएगी तो फिलाहल इस वीडियो में इतना ही मिलते हैं अब अगली वीडियो है तब तक लिए बाबाई जहिंद